हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। नवोदय विद्यालय की तरफ से दो नए बड़े विज्ञापन जारी किए गए हैं। पर्मानेन्ट vacancy रहने वाली है, जहां पूरे भारत के कैंडिडेट जो है बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले भी मैंने आप लोगों को बताया था कि केंद्रीय विद्यालय की जो vacancy है 2024 में बिल्कुल आप लोगों को पर्मानेन्ट vacancy देखने को मिलेगी teaching and non teaching staff की। इसी तरीके से जो है NVS की, नवोदय विद्यालय की भी जो है vacancy आना स्टार्ट हो गई है। तो ये दोनों ही विज्ञापन इस वीडियो में हम चेक करने वाले हैं। vacancy जो है किस किस पोस्ट की है, पूरे भारत में कहीं भी किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं आप तो बिल्कुल अप्लाई आप यहाँ पर कर पाएंगे। तो बिल्कुल रेगुलर रहे चैनल पर ताकि vacancy के जो भी नोटिफिकेशन आते हैं वो आप लोगों तक पहुंच सके। तो यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहला जो नोटिफिकेशन है नवोदय विद्यालय समिति, ministry of education, government of India, department of school education and literacy, 15 मार्च 2024 को जो है ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और दूसरा जो नोटिफिकेशन है नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए है। यहाँ पर जो है आ, सबसे पहले पोस्ट देख लेते हैं। Female staff nurse group B की जो vacancy है, जहां पर टोटल 121 vacancy आई है, ये नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की 5 vacancy है। ऑडिट असिस्टेंट ग्रुप बी में टोटल 12 vacancy है। जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर के लिए 4 vacancy है। लीगल असिस्टेंट ग्रुप बी की 1 vacancy है। स्टेनोग्राफर की 23 है। कंप्यूटर ऑपरेटर की 2 है। कैटरिंग सुपरवाइजर की जो है 78 vacancy है। ये सभी जो है पर्मानेन्ट गवर्नमेंट job हैं। जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की जो है vacancy 21 है। बहुत सारी vacancy ऐसी हैं, इसमें ऐसी पोस्ट हैं जहां केवल ट्वेल्थ मांगा गया है। Junior secretariat assistant group C की जो vacancy है 360 है टोटल नंबर ऑफ vacancy. उसके बाद जो है लैब अटेंडेंट में देखें ग्रुप सी के अंतर्गत पोस्ट कोड 12 में 161 vacancy है। एमटीएस की जो vacancy है 19 है। यहाँ पर जो है पोस्ट एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है, जैसे फीमेल स्टाफ नर्स के लिए पे स्केल लेवल 7 के अकॉर्डिंग रहेगी, 44,900 बेसिक पे रहेगी। उसके बाद जो है काफ़ी जो सरकारी भत्ते होते हैं ये सब इंक्लूड कर देते हैं, तो सैलरी काफ़ी अच्छी यहाँ पर रहेगी। अपर एज लिमिट जो है 35 ईयर है, रखी गई है फीमेल स्टाफ नर्स के लिए। तो बीएससी ऑनर्स इन नर्सिंग या फिर regular course in BSc nursing वाले बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है पोस्ट का नाम है assistant section officer, level 6 के अकॉर्डिंग सैलरी है, 23 से 33 ईयर इसमें रखी गई है, बैचलर डिग्री और 3 साल का जो है अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। ठीक है, ऑडिट असिस्टेंट में बीकॉम वाले अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर के लिए मास्टर डिग्री आपकी हिंदी में है और इंग्लिश आपने सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है, या फिर मास्टर डिग्री इंग्लिश में है, हिंदी आपने सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है अपने डिग्री लेवल में, तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। 32 ईयर जो है यहाँ पर अधिकतम है।
लीगल असिस्टेंट के लिए जो है लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर सैलरी रहेगी 23 से 35 ईयर तक। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में देखें तो डिग्री इन लॉ और इसके साथ जो है तीन साल का अनुभव। स्टेनोग्राफर के लिए क्या मांग रहे हैं ये, तो केवल ट्वेल्थ पास और स्किल test जो है आपका यहाँ पर रहेगा स्टेनो में। कंप्यूटर ऑपरेटर की vacancy में BCA, BSc computer science, IT वाले अप्लाई कर सकते हैं या फिर बीई बीटेक वाले भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 30 साल जो है उम्र रहेगी। ऊपरी आयु सीमा में बिल्कुल गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर रहने वाली है। नेक्स्ट जो है ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट के लिए, और जिसमें यहाँ पर हिंदी टाइपिंग मांगी गई है 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और 25 वर्ड पर मिनट हिंदी में। उसके बाद जूनियर सेक्रेटरीट की vacancy है, ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है लैब अटेंडेंट की vacancy है, पोस्ट कोड 12 है और 18 से 30 वर्ष यहाँ उम्र है। टेंथ पास अगर कैंडिडेट है, अ सर्टिफिकेट या डिप्लोमा इन लेबो, लेबोरेटरी टेक्निक, और अगर ट्वेल्थ पास हैं तो साइंस स्ट्रीम से आपने अगर किया है तो आप बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई आप कर पाएंगे। एमटीएस के लिए कोई भी टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, 18 से 30 वर्ष की उम्र। ऊपरी आयु सीमा में छूट जो है यहाँ पर 5 वर्ष रहेगी एस सी एस टी, 3 साल ओबीसी के लिए रहेगी। और साथ में जो है यहाँ पर कहा है कि मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए 5 साल की छूट जो है यहाँ पर एम्प्लॉयज को रहेगी जो कि नवोदय विद्यालय में पहले से ही काम कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस पर, ठीक है, या डेली वेजेस पर काम कर रहे हैं। पीडब्ल्यूडी की एससी एसटी में 15 साल की है, ओबीसी की 13 साल की, जनरल की 10 साल की छूट है। मोड ऑफ सिलेक्शन जो है कैसे रहेगा तो आप सभी जानते हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम होगा, इंटरव्यू रहेगा बिल्कुल केंद्रीय विद्यालय की तरह। और कहाँ कहाँ जो है एग्जाम रहेगा, एग्जाम सेंटर कहाँ बनाए जाएंगे, तो ऑल इंडिया में स्टेट और सिटी आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है सेंटर रहेंगे। तो आप जो है अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग फॉर्म में वो राज्य जो है आप फिल कर देंगे। और एग्जामिनेशन की जो स्कीम रहेगी वो क्या रहेगी, तो 32 पेजेस की जो है पीडीएफ फाइल है, आप लोग बिल्कुल चेक कर सकते हैं। आप लोगों को लिंक शेयर कर दिया जाएगा जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहेंगे तो सारी चीजें जो है यहाँ पर देख लेंगे। दूसरा जो नोटिफिकेशन है जो कि 15 मार्च 2024 का ही है और जिसमें पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स का जो है प्रमोशन के लिए प्रिंसिपल एंड वाइस प्रिंसिपल के लिए, तो जो एलडीई की जो है vacancy है, जिस तरीके से केंद्रीय विद्यालय में रहता है, सबसे पहले एलडीसीई की vacancy आती है, उसके बाद जो है पर्मानेन्ट vacancy आती है, ठीक है। अब कुछ ही समय बाकी है जब पर्मानेन्ट vacancy के नोटिफिकेशन आ जाएंगे टीचिंग एंड केंद्रीय विद्यालय में भी।
तो जो भी कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं बिल्कुल तैयारी जो है करते रहें। और एलडीसीई के लिए बिल्कुल अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, TGT maths, TGT science, TGT SST, Hindi, English, TGT physical education and TGT language, language teacher के लिए, ठीक है। यहाँ पर जो है नंबर ऑफ vacancy दी हुई है, जैसे प्रिंसिपल के लिए 39 है, वाइस प्रिंसिपल के लिए 141 है, पीजीटी इंग्लिश के लिए 75 है, हिंदी के लिए 70 है, मैथ्स के लिए 54 है, बायोलॉजी के लिए 61 है, केमिस्ट्री के लिए भी 61 है, पीजीटी फिजिक्स में 97 vacancy है, हिस्ट्री के लिए 41 है, geography के लिए 38 है, 23 फिजिकल एजुकेशन टीचर्स के लिए हैं। तो ये सभी पीजीटी के लिए हैं, प्रमोशन के लिए 5 यहाँ पर जो है language Assamese, Manipuri, Bangla, Tamil, Kannada, Urdu and Odia. तो ये आप देख सकते हैं। अभी जो है नेक्स्ट यहाँ से जो नोटिफिकेशन आएगा वो बिल्कुल पर्मानेंट टीचिंग स्टाफ के लिए आने वाला है। और केंद्रीय विद्यालय की तैयारी करने वाले विद्यार्थी जो हैं वो भी ध्यान दें, vacancy के नोटिफिकेशन आने ही वाले हैं। ऐसा ना करें कि नोटिफिकेशन आने के बाद तैयारी करें, पहले से ही तैयारी स्टार्ट कर दें, क्योंकि जो है अब नवोदय की vacancy बिल्कुल स्टार्ट हो गई है और इसके बाद जो है केंद्रीय विद्यालय की बारी है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.